पृथ्वी। पृथ्वी समस्त ब्रह्मांड का एकलौता ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन संभव है। रेडियोमेट्रिक डेटिंग के प्रक्रिया के आधार पर यह पता चला है कि पृथ्वी का जो उम्र है वो लगभग 45 करोड़ वर्ष है। पृथ्वी के इनर स्ट्रक्चर के को तीन भाग में डिवाइड किया गया है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। क्रस्ट जो है धरती पर हमें जो कुछ भी दिखता है वो सब क्रस्ट के अंतर्गत है। क्रस्ट धरती के अंदर करीब 40 किलोमीटर तक फैला हुआ है। क्रस्ट की जो मोटाई है वो महासागरों और महाद्वीपों में अलग अलग होती है। महासागरों में कम और महाद्वीपों में ज़्यादा होती है। क्रस्ट सिलिका और एल्यूमिनियम से बना हुआ है, इसलिए इस परत को सियाल कहा जाता है। नेक्स्ट जो लेयर है वो है मेंटल। मेंटल जो है वो लगभग 100 से 2900 किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये सिलिका और मैग्नीशियम से बना हुआ है, इसलिए इसको सीमा कहा जाता है। इस लेयर को पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। जो थर्ड है, जो कि पूरी तरह से अंदर वाला लेयर है, उसको कोर कहा जाता है। मेंटल की निचले वाले लेयर को कोर कहा जाता है। इसका निर्माण मुख्य रूप में निकेल और आयरन से हुआ है, इसलिए इसे निफे भी कहा जाता है। निकेल और आयरन, फेरस, आयरन का जो नाम है वो फेरस। कोर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, इनर कोर और दूसरा है आउटर कोर। इनर कोर वो पृथ्वी के केंद्र और सबसे गर्म, वो इतना ज़्यादा गर्म होता है कि सबसे ज़्यादा मतलब सूरज के गर्म गर्म के समान ही होता है। उसका जो टेम्परेचर है वो 5500 डिग्री सेल्सियस का होता है। इसके हाई टेम्परेचर के कारण इनर कोर पृथ्वी पृथ्वी के वो इंजन इंजन कक्ष की तरह काम करता है और ये जो है वो सॉलिड है। ओके, नेक्स्ट है आउटर कोर। उसका जो टेम्परेचर है वो 4000 डिग्री फ़ारेनहाइट से 9000 डिग्री फ़ारेनहाइट तक है। One degree Celsius equal to thirty two degree Fahrenheit होता है। तो इसी हिसाब से इनर कोर जो है वो ज़्यादा गर्म होता है वो आउटर कोर की तुलना से। ओके, बट आउटर कोर जो है लिक्विड फॉर्मेट में होता है और जो इनर कोर होता है वो सॉलिड में होता है। तो ये होता क्यों है, इसके कारण जानने के लिए हम अगले वीडियो पे देखेंगे। अगले वीडियो पे या शॉर्ट्स पे आ जाएगा इसके कारण क्या है। और आप लोगों के पास भी कोई अगर सजेशन है तो आप टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं। Okay, thank you.